हेलो फ्रेंड्स फिर से आप सबी का मेरे नएक लोग में स्वागत है तो आज मैं आप लोग के साथ आलो परवल के लिए इस्पीशेर करने जारें की मतलब मचली के आनस्वार यह सब जीवनेगा तो चलिए और बताइए आप सब कैसे आसा करते हैं आप सब बहुत ही अच्छी होंगे स्वास्त होंगे मस्त होंगे और अपने जीवन में वैस्त होंगे तो आज मैं ब्लॉग बगरा नहीं आज मैं आप लोग के साथ रेस्पीश शेयर कर रही हूं आलू पडवल की तो मैं यहां पर ले ती आलू पडवल चार प्याज तीन चार प्याज और यह लाशन-जीरा-मेर्चाह जिसे की हम अच्छे से वारिक पीष लेंगे और आलू पडवल को अच्छे से फड़ाय करेंगे तो यहां पर मैं कढाई ले ली我知道 क में हम ओल को अच्छे से गरम होने देंगे और फिर उससे ठंडा कर देंगे तभी उसमें हम आलो एड़ करेंगे तो पहले हम आलो को फ्राय कर लेंगे आलो को अच्छे कलरड़ चेंज होने तक हमेBack उसको Subscribe करना है और तोड़ी से भी नमक एड़ कर देंगे थोड़ी सी ज्यादा नहीं तो हम आलोको पहले अच्छे सप्राय कर लेते हैं इससे कि हमारी सब्जी जो है बहुत ही टेस्टी लगे खाने में और पहले मैं आलो को अच्छे से फ्राय करके दिखाती हूं आप लोगों किस तरह से आलो को कलर चेंज कर देना है पूरा और चारो साइड से वो लगो हो टुलरी से अंज लगए तो फिर इसे हम निकाल लेंगे तो व्यूम एक दो हुआ चुकी है तो इसे एक दो बार चलाएंगे फिर स्कुर्ण चान लें अम निकालें मतलब क्यों आफिक जाता है तो चान के निकालेंगे आपसली तो हमारी आलो जो एच्छे से फ्राइब हो गई है अब यिसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे मतलब थाली में कि और इसमें डाल देंगे परवल परवल को भी नमक डाल करके और इसे थुरी से direction कर करेंगे क्यूंकि हमारी बर्वल स्क्राइब य। तो ये देखी मैंने कैसे छोड़ दिया था याद नहीं रहा तो पर و कुं थिस इसे प्रेस करकर के करेंगे और इसमें हम नमक अभी ही एड़ कर देंगे नमक इसलिए अभी हम एड़ कर रहे हैं इससे हमारी परवल जो है अच्छे से फ्राय होगी और इसके अंदर नमक जो कोट कोट के भड़ जाएगी और खाने बहुत ही टेश्टी लगता है फ्राय करके भी खा सकते हैं से भी बहुत अच्छा लगता है खाने में तो यह देखिए तो फाइनली कितनी अच्छी को लड़ाई है सब्जी की और इसे हम थोड़ी दिर और चला चला के और थोड़ी दिर चलने देते हैं उसके बाद दबा दबा के जो फ्राय करें हैं ताकि इसका जो थ सब्सक्राइब तो यह देखिए कितना पानी निकल रहा है तो आप लोग भी इस तरह से सब्जी बना के मतलब बना के खा सकते हैं तो बहुत है इसटी सब्जी बनने वाला आप लोग मेरे वीडियो में बने रही है और जो में चैनल पर नहीं को सब्सक्राइब कर लेजिएगा बिलाकन घंटी को जरूर प्रेस किजिएगा नौटिफिकसन आप तक जरूर पहुंचे और यहां पर हम डाल देंगे और मेरा परवल यूज कर रहे हैं तो वो हम डालेंगे फिर सकाइव डालेंगे हम प्याज अ में तो हम प्याज को है चैसे कट कर ले अविसे हम सी हुएция मतलब मतलब 60 इसको दावाद आवाद कर जोसे ना जो दूसरे से जोइंट से अवरा करेंगे तो यह दिखिक थिए चाह Works से आई कर देंगे या पिर आप काटने बगत भी बारिक चाट सकते हैं तो परमाई यहां पर थोड़ी सी बरीबरी काटने की हैँ थोड़ी सी और मतलब मसालेधार बढ़ने वाली हैं तो इसलिए वैने ठोड़ी प्याज को मितलब ना ज्यादा ना मोटा रखा बस मेडियूम साइज का रख दिया काट के और इसमें सारे मसाले हमने एड कर दे जो हमने आप लोग को दिखाया था लैसान मेर्च जीरा तो वह हमने पेश्ट डाल दिया और यहां पर एड करेंगे धनीय मसाला जो कि मैंने उस अच्छे सिस्क जब यह ओल छोड़ने लगेगा ज्यादा नहीं पकाना है तो मतलब पकाना है पर ज्यादा नहीं पूरा नहीं पकाना नौबे परसेंट पका लेना है मसाला को और फिर इसमें हम डाल देंगे वही जो फ्राय क्याओं मेरा सब्जी है वो एड कर देंगे तो हमारी जो है सब्जी भी 10% मतलब पक चुकी है और 90% जो हमारी मसाला पक चुकी है तो बस यह दुनों को अच्छे से फ्राय करने बाद समें हम पाने एड करेंगे और हमारी सब्जी की रेस्पी हजा अपनों को कैसे लगे आपनों कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और यह देखिए फाइनली हम इसे अच्छे से मिला देंगे और इस कराय में हम नहीं पाने एड करेंगे क्योंकि कराय में होने वाली नहीं है तो मैं इसे कूकर में डाल दूँगी कूकर में डाले से अच्छे से पक भी जाएगी और खाने में इसका ग्रेवी भी जो है सब्सक्राइब कर लिजेगा प्लीज यह बिलाकन घंडी को जरूर ओन कर लिजेगा ताकि मेरे वीडियो पर नूट्फिकेशन आप तक जरूर पहुचे तो फाइल हमारी सब्सक्राइब कर देंगे डाल देंगे और इसे में रोटी चाब लू के साथ बहुत अच्छे से ख़ा सकते हैं तो फाइाली मैं कूकर में डाल दी और इसे मैं अच्छे से चलाका मिला दूंगी और कड़ा दूंगे तो हमारी समझी की रेस्पी कैसी लगी आप लोग प्लीज कॉमेंट में ज़रू बताईएगा जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेज़ेगा बेल अकन घंडी को ज़रूर दबाईएगा तो मिलते हैं नए रेस्पी साथ और नए ब्लोग के साथ तब तक आप लोग मेरे ब् किजिए टेक केर बाई वाय थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो बाई बाई